नमक कारो कि भगवान बुद्ध का जो धम है या भगवान बुद्ध की जो फिलोसफी है या बुद्ध की जो तधागत की फिलोसफी और दसन है जो उन्होंने बताया है वो मनुस्य के कल्यान के लिए है उसकी सारी बाते मनुस्य के फायदे के लिए है आप जहां से भी उनकी बाते माना शुरू करेंगे पूरी फ्लॉस्पी में वहीं से आपको लाब होना शुरू हो जाएगा इसको आप ठीक ऐसे समझें कि जैसे आप बहुत ज़्यादा खाना खाते हैं और खाना खाने के बाद में आपको गैस बनती है अगर आप उस गैसे बचना चायते हैं तो आप खाने की quality है या quality है, quality सुधा लीजिए और quantity कम कर लीजिए जैसे ही आप खाने की quality ठीक करेंगे और quantity कम करेंगे उसी चन्थ से आपको आराम होना सुरू हो जाएगा ऐसे ही भगवान बुद्ध ने जितना धंब दिया है ये आप यही मानें कि ये एक समुचित मात्रा और समुचित आवश्यक पधार्थ है सरीर के लिए जैसे आपने उन्होंने कहा कि आपको जूट नहीं बोलना है तो जूट ना बोलने का जो नियम नोंने दिया है आप जब जूट बोलना सुरू करेंगे तब ही से आप परिशान होना सुरू हो जाएंगे और आप जीवन के किसी भी स्टेश से यानि बच्पन से जब आप जवान है तब या बढ़ापे में तब जब भी आप जूट बोलना बंद कर देंगे आप तबी से सुखी होना सुरू हो जाएंगे इसलिए भगवान बुद्ध का धम मनुष्य के चरित्र के लिए हर समय कल्यानकारी है आदी में मद्ध में और अंत में धन्यवाद अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंजी बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूटें ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले